हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल लता की लाइबरेरी, आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर और बहुती आसान पैटर्न सियर करने जारी हूँ, आप इस पैटर्न को औल प्रोजक्ट पे डाल सकते हैं, लेडिज के लिए, गल्स के लिए, बेबिज के लिए और जैन्स के लिए, इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप में भी डाल सकते हैं, बनके हमारा ये पैटर्न बहुती सुन्दर आता है, दस नमबर की सलाई में हमन इस्ट्रा डालेंगे दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कीजिए न्यू वीडियो की नोट्पिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें वीडियो आपको कैंसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वी ये दो फंदे हम सीधे बुनेंगे देखे एक एश्ट्रा फंदा बिना बुने उतारा फिर दो फंदे सीधे बुनके उतारे दो फंदे सीधे बुनने के बाद देखे हमने तीन फंदे एक साथ बुनने और तीन फंदों से हमने फिर तीन फंदे बना लेने हैं तो देखे य एक हो गया फिर धागा अपनी साइड दो और फिर ये बुन के तीन तो देखे हमने तीन फंदों को एक साथ बुना और तीन फंदों से फिर हमने ये तीन फंदे बना दी फिर देखे नेश्ट फंदा सीधा बुनेंगे फिर देखे हमने तीन फंदे एक साथ बुन लेने हैं य फिर बुन के देखे तीसरा फंदा बन गये तो देखे हमने तीन फंदों को एक साथ बुना और तीन फंदों से हमने ये तीन फंदे बना दी फिर देखे नेश्ट फंदा सीधा बुनेंगे फिर देखे नेश्ट तीन फंदे एक साथ बुनेंगे ये फरंट साइड से हमारी प अब देखें सेटम प्रोशीज को हम रिपीट करते हुए हमने फ्रैंट साइट से पैटन की फर्ष रोड नेंगे और देखें से फ्रैंट साइट युंकि में पहला कि फम्न टार लेंगे अब देखेंत से हमने सेकिंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लेट करना है अब देखें फरंट साइड से थर्ड रो अब थर्ड रो में हमारा पैटरन रिपीट होगा और साथ में सिप्ट होगा तो देखें यह एश्टरा फंदा उतारा है अब एश्टरा फंदा उतारने के बाद देखें हमने तीन फंदे एक साथ बुन लेने ये तीन फंदे एक साथ बुनेंगे ये हमारा पैटर्न सिप्ट हो रहा है ये देखे एक फंदा बना दिया फिर धागा अपनी साइट करेंगे दूसरा फंदा और फिर ये बुन के तीसरा फंदा तो देखे हमने तीन फंदे एक साथ बुने और तीन फंदों से ये तीन फंदे बना दे फिर देखें नेश्ट फंदा सीधा बुनेंगे फिर देखें नेश्ट हमने तीन फंदे एक साथ बुनने है और इनसे देखें हमने ये तीन फंदे बना लेने है एक हो गया धागा अपनी साइड दो और फिर ये बुनके तीन तो हमने ये तीन फंदों से तीन फंदे बना दे तो देखिए ये हमारा पैटरन रिपीट एंड सिप्ट हो रहा है इस तरह हमने फ्रंट साइड से अपनी थर्ड रो कंप्लीट कर लेनी है अब देखिए बैक साइड से फोर्ट रो अब फोर्ट रो में देखिए एस्ट्रा फंदा उता लेंगे और देखिए बैक साइड से फोर्ट रो को उल्टा बुनते हुए हमने कंप्लीट करना है पूरे पैटरन में हमने बैक साइड से ये ही प्रोसिस रिपीट करना है अब देखिए फ्रंट साइट से फिप्त रो अब फिप्त रो में हमारा पैटन रिपीट एंड सिप्ट होगा और बनके देखिए हमारा पैटन कुछ इस तरह से आ जाएगा ये देखिए बहुती सुन्दर और बहुती आसान पैटन है आप इसे किसी भी प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं और बनाने के लिए भी देखिए हमारा पैटन बहुती आसान है दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें, सियर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नहीं हों तो प्लीज सस्क्राइब करना न भूलें थेंक यू